नमस्कार दर्शकों, आज मैं नौरंगाबाद गांव जो भिवानी से करीब 10 किलोमीटर है, यहाँ पर एक उभरते हुए व्यक्तित्व को आपसे मिलवाने के लिए आया हूँ। उभरते हुए व्यक्तित्व से मेरा तात्पर्य यह है, अब वर्तमान में जो चुनाव आने वाले हैं सरपंच के, उसमें हमारे संदीप_शर्मा जी भी सरपंची का चुनाव लड़ने की मन में अभिलाषा लिए और यहाँ पर सेवा कार्य पूरे गांव में कर रहे हैं। तो इनके मन में ये सरपंची का चुनाव लड़ने का भाव क्यों पैदा हुआ और ये किस प्रकार से तैयारी कर रहे हैं और इनके क्या लक्ष्य हैं, क्या सपने, इस बारे में मैं आपको आज रूबरू करवा रहा हूं एक उभरते हुए नेता श्री संदीप_शर्मा जी से, नौरंगाबाद भिवानी से हैं जो। संदीप जी, सबसे पहले हम यही सवाल आपसे पूछना चाहेंगे कि आपके मन में सरपंच का चुनाव लड़ने का मन में जो भाव है, मन में ख्याल है, वो क्यों आया? हमारे दर्शक इसके बारे में आपके विचार जानना चाहते हैं।
सबसे पहले तो अमन जी मैं आपका धन्यवाद करता हूं जो आप आए, और उसके बाद मैं सभी दर्शकों को नमस्कार करता हूं। रही बात इलेक्शन की, अमन जी मेरे गांव में विकास कार्य बहुत कम हो रहे हैं, सभी गलियां टूटी फूटी पड़ी हैं, सभी विकास कार्य अधम में रुके हुए हैं। उनको पूरा करने के ख्याल से मैंने इलेक्शन की तैयारी शुरू की है और सोचा है कि मैं इलेक्शन लड़ूंगा।
संदीप जी, चाहे कोई भी इलेक्शन हो उसके अंदर बहुत सारा रुपया लगता है और बहुत ही मेहनत करनी पड़ती है। तो जैसा कि आपने बताया कि भी आपके गांव के हालात जो है विकास की दृष्टि से पिछड़े हुए हैं और ये इनको दूर करने के लिए आपने सरपंची का चुनाव लड़ने का मन में विचार बनाया है, तो इसके लिए आपकी तैयारी क्या है? आप किस प्रकार से लोगों से जुड़ रहे हैं, अपनी बात लोगों तक किस प्रकार से पहुंचा रहे हैं, आ, मैं चाहूँगा उसके बारे में और बताएं।
अमन जी, जो आप बोल रहे हो कि पैसा बहुत चाहिए या तैयारियां, तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, मेरे सर के ऊपर छत्तीस बिरादरी का आशीर्वाद है। मुझे ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं डोर टू डोर हर घर में जा रहा हूँ, अच्छा रिस्पॉन्स और अच्छा आशीर्वाद मिल रहा है। और बाकी तो परिवार समाज सभी छत्तीस छत्तीस बिरादरी मेरे साथ हैं। ज़्यादा मैंने पैसे के बारे में और किसी चीज़ के बारे में घबराने की ज़रूरत नहीं है।
संदीप जी, हमारे जीवन में सबसे ज़रूरी चीज़ जो है, मैं वो समझता हूँ, वो है सुरक्षा और शिक्षा। तो नौरंगाबाद गांव का प्रत्येक घर सुरक्षित रहे, प्रत्येक बच्चे को पर्याप्त और बढ़िया उचित शिक्षा प्राप्त हो, इसको लेकर के आपकी क्या प्लानिंग है, आप क्या करेंगे या क्या आपके लक्ष्य हैं? मैं चाहूँगा हमारे दर्शकों के समक्ष आप अपनी बात रखें।
अमन जी, शिक्षा के बारे में जो बात आपने बताई बहुत अच्छी है बात। सबसे पहले जो गरीब तबका है वो अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों में नहीं पढ़ा सकते, क्योंकि प्राइवेट स्कूलों में फीस बहुत ज़्यादा है।
जी।
मैं एक छोटी सी बात कहूँगा कि आज से पैंतीस या चालीस साल पहले मेरे दादा मनोहर लाल सरपंच बने थे। हमारे गांव में जो बस स्टैंड है उसके पास जो सरकारी स्कूल है वो मेरे दादा की योजना में ही सरकार ने ग्रांट दिया था और बना था।
जी।
अब मेरी नीति ये रहेगी कि इस स्कूल को प्लस टू तक का करवा के, ताकि ज़्यादा फीस और ज़्यादा खर्चा न उठाना पड़े। और रही बात ज़्यादा जो स्कूलें मेरे गांव में खुले हुए हैं शिक्षा के, जो प्राइवेट स्कूलें हैं, तो वो फीस ज़्यादा होने के कारण ज़्यादा अपने बच्चों को वहाँ नहीं पढ़ा पा रहे हैं। तो मेरा विचार यही रहेगा कि सरकारी स्कूल को प्लस टू तक करवा के अच्छी पढ़ाई शुरू करवाई जाए।
संदीप जी, कोई भी आदमी जब वो सरपंच बनता है, एमपी बनता है, एमएलए या एमसी बनता है, तो उसके सपने होते हैं भी मैं कुछ करके दिखाऊं। आपके गांव में जैसा कि आपने बताया कि नौरंगाबाद पिछड़ा हुआ है और यहाँ पर वो विकास नहीं हो पाया जिसका कि ये गांव हकदार है, तो हमारे दर्शकों के समक्ष अपने यदि सपने रखने की बात हो, लक्ष्य रखने की बात हो, जो आपके मन में कसक है उसको पूरा करने की बात हो, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
जी अमन जी, अमन जी सबसे पहले तो मैं मेरे गांव के रोजगार के बारे में आपको बता दूं।
ठीक है,
मेरा सबसे पहला फोकस रहेगा कि रोजगार।
ठीक है,
जैसे कि अब कहीं भी अगर ये पद मुझे प्राप्त होता है छत्तीस बिरादरी के आशीर्वाद से, तो सबसे पहले मैं गांव में रोजगार लाने की कोशिश करूंगा। जैसे कि बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां हैं हमारे खेत में भी, जैसे टाटा मोटर्स बन रही है, तो वहाँ भी मेरी बात चल रही है कि पाँच दस बच्चों को मेरे गांव को रोजगार मिले।
ठीक है,
उसके बाद पहले भी अमन जी कोशिश ये रही कि किसी को सरकारी नौकरी दिलाने में कहीं जाना आना है तो कोशिश करी भी है और एक दो बच्चा लगा भी है, एक दो सदस्य मेरे गांव के लगे भी हैं।
वेरी गुड, जी।
और उसके बाद अमन जी लाइट बहुत कम रहती है मेरे गांव में, तो मैं अपने गांव को जगमग योजना के तहत जो आता है उसमें चौबीस में से कम से कम अट्ठारह या बीस घंटे लाइट लाने की कोशिश करूंगा।
हम्म, जी,
और पानी का सबसे कमज़ोर स्थिति मेरे गांव में पानी की है अमन जी, तो मेरा विचार ज़्यादा ज़्यादा रहेगा पानी पे, क्योंकि इसमें जो पानी है वो बहुत बहुत ही सालों से तंगी चल रही पानी की।
हम्म, ठीक है, ठीक है,
तो ये जो बैंक है, जैसे मेरे गांव में बैंक नहीं है, मैं बैंक के बारे में मेरी बातें भी चल रही हैं, तो ग्रामीण बैंक जो है उसको ग्राम गांव में स्थित एक जो पशुओं का हॉस्पिटल है उसके लिए, तो ये छोटी छोटी बातें मैंने लिख रखी हैं अमन जी, और मैं मेरा पूरा फोकस इन्हीं पे रहेगा। तो अमन जी एक छोटा सा, जैसे कि हमारे गांव में पशुओं का हॉस्पिटल नहीं है, उसके लिए बामड़ा जाना पड़ता है, तो फिर जो प्राइवेट डॉक्टर आते हैं वो बहुत पैसे ले ले हैं। तो मेरा सबसे पहला फोकस ये भी रहेगा कि गांव में एक पशु का हॉस्पिटल हो और एक सामान्य हॉस्पिटल जिसमें गांव के जैसे कोई डिलीवरी केस है या कुछ भी उसके लिए भिवानी जाना पड़ा है, तो उसके बारे में भी अमन जी पूरा मैं फोकस रखूँगा। तो विकास कार्य पूरे करवाने की ही मेरी जिद है, उसी के लिए मैं इस पद के लिए लड़ाई लड़ने की सोच रहा हूँ और मैं अपने सपने पूरे करूँगा, मेरे गांव के सपने पूरे करूँगा।
संदीप जी, आपने बताया कि आप डोर टू डोर लोगों के पास जा रहे हैं, आपने अभियान छेड़ रखा है लोगों से मिलने का, उनकी समस्याएं जानने का। तो अंत में मैं ये जानना चाहूँगा कि आपको कैसा प्रतिसाद मिल रहा है, लोगों का क्या कहना है, लोगों का कितना स्नेह, प्यार, अपनापन, आशीर्वाद आप पा रहे हैं, थोड़ा उसके बारे में और बताइए।
जी अमन जी, ये बहुत अच्छा सवाल आपका। अभी पैंतीस चालीस साल हो गए राजनीति के बारे में पता ही नहीं था कि क्या चीज़ है राजनीति। ये तो गांव के प्रधान पद का इलेक्शन है, जहां भी जाते हैं और इलेक्शन के बगैर भी जहां जाते हैं वहां अच्छा रिस्पॉन्स और अच्छी उठ बैठ है सबके साथ। तो अब तो जब लोगों को पता चल रहा है कि संदीप इलेक्शन के बारे में सोच रहा है तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, सभी का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। तो छत्तीस बिरादरी का आशीर्वाद मुझे प्राप्त हो रहा है, जिस घर में जाते हैं वहाँ अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। और अब तक तो लोग सोच रहे थे कि इलेक्शन नहीं लड़ा, मैंने मना कर रखा था, लेकिन कोई बात ऐसी आ गई कि अब इलेक्शन लड़ेंगे भाई गांव के विकास के बारे में।
दर्शकों, एक और इसी प्रकार से उभरती हुई हस्ती को लेकर मैं शीघ्र ही आपके सामने फिर पेश होऊंगा। तब तक मुझे Aman Kaushik को दीजिए इजाज़त।
जय।
जय हिंद।